असलाम अलेकुम एब्रीवान जी मैं हाजर हूँ MBS 2nd के लिए अपने तीसरे लेक्चर के साथ इसे पहले हमने जो दो लेक्चर्स की उसमें हमने थोड़ा सा एक बैग्राउंड डिसकस किया इसलामिक फाइन्स का और फिर एक पिछरे लेक्चर में हमने यूट्यूब को भी मेरा प्रिकॉर्ड रिकॉर्ड लेक्चर थे इस पे और फिर हमने जूम पे भी फ्री वेशन से सेशन किया रगारिदिन सब्सकेल किया रिए ज़्तुर्स अर्ट लेक्चर है तीसरा है शौथा लेक्चर है important one of Islamic finance और वो क्यों अभी आपको पता चाल जाएगा ज़िए जब आप इसका टाइटल देखेंगे दर टाइटल इस रिवा इन इसलाम तो जैसे ही आपने सुना होगा भी हम इसलामिक फाइनस पढ़ने जा रही हैं आपके जहें में फॉरण जो कुछ नाम आयोंगे यह शायद पहला नाम ही जो आया हो ओगर रिवा का हम बच्पन से सुनते हैं यह रिवा हराम है रिवा हराम है और यह बैसे कली दिस इस वन अफ दॉफ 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 जिसके उपर जहां से इसलामिक फाइनस ने अपने आपको दिस्टेंविश करना शुरू किया फॉर्टिनरी चन्मेंशनल फाइनस और यह सबसे इंपॉर्टन दिफरेंस है और भी बहुत से इसलाम पहले हो दिसका है यह क्लास में अगर यह सबसे इंपॉर्टन दिफरेंस अगर एक नाम मुझे लेना हो is the most important difference between conventional finance and Islamic finance that is RIBA RIBA गा कॉंसेट आजीब let's start our topic on RIBA इसे वार में बगाता जाओ कि जो MBA senior है उनके साथ मैंने क्लास में RIBA के बारे में जोड़े साथ इसकाश किया था लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि आप आज का बिल्कुल भी lecture नहीं सुनेंगे क्योंकि जैसे मैंने आज किया था कि अब कुछ चीज़ें आड भी हो रही है और यह कुछ स्ट्रॉक्चरिंग अच्छले डिफरेंट हो जाती है क्योंकि मुझे MBA junior को भी आपके साथ मिलाना है तो यह lecture है तो दोनों MBAs के लिए senior और junior के लिए senior ने कुछ चीज़ें ही पड़ी हुए है तो लेकिन एक हमारा structure डिफरेंट है, pattern डिफरेंट है कुछ topic speech में आड भी हुए जिसरा चामने देखे हैं वाइस इट अब बिटेड यह topic शाद मैने आपको नहीं पाया था लेकिन इसको रिवाइस करते वग यह रिविजिट करते वग मैंने कुछ चेंज़ भी की हैं कुछ अडिक्शन भी की हैं तो इस इकुली आज इंपर्टन पॉर MBA senior as it is for MBA junior तो बढ़ते हैं जी, what is Riba? Riba के जो Arabic मेनिंश है Riba is an Arabic word इसका Arabic में मतलब है either to increase जिसको अल ज्यादा भी कहा जाता है और to grow इसको अल नमू भी कहा जाता है यह spelling difference हैं जी यह आप देख लीजेगा pronunciation मेरी हो सकती है तो अडियो डिफरेंट बट more or less यह ही होगी फिर इसका एक मतलब आता है to multiply जिसको अरभी में अल इर्तफा भी कहा जाता है और finally arise बढ़ना जिसको अलू भी कहा जाता है तो यह basically different नाम है और collectively यह सब को कर मिलाया जाए तो यह बनता है रिबा यानि रिबा का मतलब हमी तक आपको आइडिया होगा होगा क्या है and that is to increase और increase यह ज्यादा होना बढ़ना किसी चीज़ का इसको हम अर्रिबा कहते है ठीक है रिबा वर्ड तो इतना पुरा नहीं बढ़ना ठीक है अर्रिबा इमान भी कहा जासे है इमान का बढ़ना तो बहुत अची बात है अर्रिबा इमान तो absolutely हम किस रिबा की बात कर रहे है तो हम बात कर रहे है financial रिबा की यह financial increase और हम जब बात कर रहे है करेंगे आगे भी तो हम उस रिबा की बात कर रहे है which is earned through unjust means या un-islamic means के थूँ अगर कोई increase होता है या unjust means के थूँ कोई increase होता है आपकी wealth के अंदर, आपके finances के अंदर तो उसको हम हर रिवा देंगे तो यहां मैं आपको बताता चलूँ कि जब भी रिवा का नाम हों सुनेंगे तो इसका मतलब है unjust increase in wealth तो यह पती तोर में हराम है और बहुत सी बहस इस पे चलती आई है और चलती आ रही है और इस हदी एक हदीश मैं इसमें कोड़ करता चलूँ, एक हदीश के मताबिक एक time आएगा या आफिर के दिनों में रिवा को मुक्तलिफ नामों से भी बुकारा जाएगा और कुछ को जाइज भी कहां भी नहीं है तो हम वो बैस तोबिस्टी करनी रहे रिलिजिस वैस हमारा काम भी नहीं है सब्दिफ का क्या जाइज है क्या ना जाइज है हमारा काम है तमाम पॉइंट अफिर इसकाश करना और एंड लिव अप टु दू ओडिएंस कि कोई फत्वा औवेस्टे मैं तो नहीं दे सकता, तो इस अप लोग ये सुने, क्या रीजन्स है, और अगर कोई आपके अंडरस्टांडिंग के मताबग, कुरान अजीश के मताबग, कोई चीज आपको सही या गल्द लग रही है, या कोई रिभा आपको सही या गल्द लग करें, और दिफरेंट लोगों को सुने, इसमें उन्मा इक्राम को भी सुने मैं कहूंगा, बट जब भी डिसियन ले, एक थोड़ो स्टडी के बाद, रिसर्च के बाद, और आपको बता है, मैं आप लोगों को इनकरेज करता हूं, कोई भी चीज एक डिसियन देने से पर दो रोड़ेंगा, दो अदूर्च और दो डॉट्स देने बाद, इसमें ले, हो बार बार जिकर करके, इसको डिसकरिश किया गया है, हराम भी करार दिया गया है, मकरूँ भी करार दिया गया है, कहीं पे और हराम भी आइध, बेश्तर इनमें से टाइपस अब बबार, तो यह एक टॉपिक अभी हम पढ़ने जा रहे हैं इसके बाद हम पढ़ेंगे वाइज एट प्रोइट यह क्यों इतना बुरा समझा जाता है तो इसकी भी रिजन पढ़ते हैं ना सिर्फ इसकी वेटा रिलिजिस रिजन आप देखने सामने लिखा हुआ इसकी सोशल रिजन को इन्गाओ टॉपिक सोशल रिजन और इनको भी रेखेंगे के टारव जरता हम ठाइप सब्सक्रां भी तॉपिक बढ़ा इक डिवाइस किर सामने लेगे हम पढ़ा हैं पढ़ेंगे हम फो इन दो पेट्स यह तो प्दा चलगा रिपा किया है इंक्रीज इंट वेडियू unjust increase in the value of wealth next topic prohibition in Quran and Redeem जैसे आप देख सकते हैं there are total 12 verses in Quran that deal with riba directly or indirectly तो बारा आयात है कुरान पाक की इसमें riba का जिकर है directly हो या indirectly हो मुखातिव करके word यूज करके हो या word यूज के बगार उसके reference हो तो बारा दफा कोई चीज़ कुरान में आए तो it should be considered to be important हम तो एक चीज़ को भी तरह इंपॉर्टन समय लेते हैं और आठ दफा वर्ड रिवा जो वर्ड है that has been mentioned in पुरान कैसे कहां कहां mentioned है सबसे पहसे जो आयत नाजिल हुई रिवा के बारे में वो थी सूरह अरून की आयत नमबर 39 सूरह अरून तीसरी सूरत है और उसकी आयत नमबर 39 मैं बलके आपको यह दिखा देता हूँ साथ साथ हम यह आयत भी देख लेते हैं जी यह देखे यह आपके सामने एक यह इंटरनेट से एक चार्ट बिचिया था जिसमें यह सामदी है आपको आप देख सकते हैं यह चार जगों पे बिसिकली सूर्तों में रिवा रिवा को बहन किया गया जिसमें सबसे पहले किया गया सूर्य रूम में यह देख सकते हैं सूर्य रूम में उसके बाद दूसरी दफ़ा इसको इसका जिकर किया गया सूर्य निसा में तीसरी दफ़ा सूर्य आल-इमरान में और फिर उसके बाद अलबाकरा में इसको दवातर गसा इसका जिकर किया गया और एक एक दफ़ा सूरे रूम निसा और आले अमरान में इसका जिकर किया गया दो दफ़ा विखे सूरे आले अमरान में और तीन दफ़ा सूरे बाकरा में आप इसमें देखें इसके अंदर आपको डिस्पाइस किया गया है रिभा को और इंकरिश किया गया है चारटी को अधर लोगों को पैसा दे रहे हैं उनकी वेल्ट इंक्रीस करने के लिए तो यह अलागी निजर में कुछ भी नहीं है और अगर आप गरीबों के ऊपर खर्श कर रहे हैं दो यहां पर नाजर में कुछ है तो यहां पर कंपरिया गया इंटरेस्ट दा चैरटी को अफ़र व्होंपर इंटरीस्ट को पर रिभात तूक्या दिगई तो यहां से दिगाद ही एक डिग्रडेशन का सबोत मिलता है धु सूरे निसा की आयत नमबर 161 यह आपके सामने आयत आ रही होगी और सॉरी मेरा ख्याल है आप के साथ शेयर नहीं हो पाया मैं आप दोबारा शेयर कर देता हूँ यह देखेंगे यह मैंने जिकर किया था कि सूरे रूम निसा इस सीक्विंस के साथ यह आयाद नाजिल हो थी इसके बाद यह वो चार टेबल है चार सूरत जहां पर इसकी प्रोभिशन रिबा की हुई है और यह वो थी पहली आयाद जीक से लिए कोई यह मसला होता है मेरे से एक और रखलती होगी थी कि मैंने तकरीबन काफी ज्यादा लेक्चर दे दिया था बिदाउट रेकॉर्डिंगर चला मैं तुबारा वो देने कोशिश करता हूँ तो चला दुबारा मैं करते तो मैं बात कर रहा था उन चार मौके की आयात की जहां पर रिवादा जिकर किया गया है तो सबसे पहले हमने बात किजी सूरे रूम की आयत 39 यहाद के सामने आयत है और यह उसका तर्जमा है और तर्जमा कर सकते हैं पहले मैंने रिकॉर्डिंग नहीं कर सका है मैंने पढ़ा भी था चले मैं आप आपके सामने इसकी समरी कर देता हूँ एक अलागी नशदीप जयादा होती है और अगर आप लोगों को पैसा दे रहे हैं उनकी सिंप्रीज कहने के लिए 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 लगा नशदीप के कुछ ली कहन है पढ़े निसां की आए 161 बा को च。 We have prepared for those among them who reject faith a grievous punishment. Sakt azab उन लोगों के लिए है, जो इंटरस्ट देते हैं. वी अज़ाब की नवीत सुना दी गही उनकों. और फिर तीसरी बार, सूर्य आल-इम्रान की आयत No. 130 के अदर इसका सिकर किया गया है. O Believers, take not doubled and redoubled interest and feed God, so that you may prosper, fear the fire which has been prepared for those who reject faith and obey God and proper, so that you may receive mercy. So, ये जो आयत है, ये specific है. ये specific है, उन लोगों के लिए, जो उस दोर में रिवा की एक specific type थी, उसमें मुलबस थे. और ये senior batch के साथ मैंने डिसकास किया इसको, with the name of रिवा जहालिया. तो ये आगे भी हम पढ़ेंगे, अग्रा topic वो ही है, तो ये उन लोगों के लिए है, जो रिवा की, उस type के साथ के साथ trade करते थे, डिल करते थे, उस दोर में, तो क्या है देखते हैं थी, तो ये उनकी मुमानत है, उन लोगों के गेंस्ट के आयत उतारी गई थी, specifically, ये आप लोग ना करेंगे. नेक्स, फाइनली जी, सुरह बकर अगी आयत 275 से लेके 280 तक इसका बार बार जिकर किया गया है, ये आयात हैं आपके सामने 275 के लिए देखें जी, इस आयत के मताविक यानि शेतान ने उन लोगों को पागल कर दिया है, जो इंटरस्ट से फाइदा आसल करते हैं, और वो ये कहते हैं का, ट्रेट इस लाइक इंटरस्ट, यानि उसको जस्टिफाय करने कोशिच करते हैं, को लोगों को भी सक्त अजाब की मे भी चनाई गई है, और अल्हादाना ने लोगों को भी बॉन किया है इसायत में ऐसा ना करें हो लो 276 और 277 के अंदर अगेन 276 के अंदर charity को increase की करने का कहा गया है और destroy करने का कहा गया है interest को और 277 के अंदर के अपने जखात दे और नमाज काइम करें जखात को पौक्या दी गई है interest के अपर और फाइनली 278, 279 और इसके बाद पर charity भी है उसमें जटल किया गया है और oh you who have believed, fear Allah and give up what remains due to you of interest if you should be believers और आप ले रहे हैं जिए interest थो छोड़ में, अल्ला से तौबा करें बिलकुल जाइज नहीं है and if you do not, then be informed of a war from Allah and His Messenger but if you repent, you may have your principle, thus you do no wrong nor are you wrong यह बड़ी सक्त आयत है उन लोगों के बारे में जो interest करते का कारोबार करते हैं और यह वो आयत है परहापस जो आपने बारबर सुनी है, कभी न कभी या सुनी होगी उल्मा से भी, टीवी पे, नेट पे, तभी भी आपने रिवा के बारे में कुछ सुना है या पढ़ा तो आपके जिन्में फोर्म आया कि हमने सुना है कि यह माज़ोंदा बार्लम बार्लम अगमध में बाज़ के साथ एक जग है, इलाने जग है, अलाने जग है अगर आपापश्राई्ट लेते हैं यह कि इसी मुतरादिब आन ज़ाए जशी आपनी पेजिए जाने, पनी परेज़ा है। लोगों के लिए तो ये पुरान पात में जिकर था और अब हम बढ़ते हैं अपनी प्रिजिंटेशन की दर्फ अहदीश में भी बीस से ज्यादा दर्फा जिकर है इसका और हाँ जी और बहुत सी आदीश है बीस से ज्यादा दर्फा जिकर है टाइपस आदीश का भी उनकी सजा का भी मुमानत का भी लेकिन एक दो जिस सबसे मशूर आदीश है उनका जिकर मैं आपके सामने कर देता हूं सबसे मशूर अदीश है उसमें आप सबने कभी न कभी यह सुनी है कि अदीश के मख्रूम के मताबिक इंटरस्ट या रिबा देने वाला लेने वाला लिखने वाला और उसका गुवा उसके दो गुवा यह सब जो है जी इन पे लानत पैजे गई है अलागी और दूसरी यह मताबिक चार जोग हैं जिनको जन्न थी हुवा नहीं नसीब होगी जन्नत में दाखिल हर्गिस नहीं किया जाैगा और उनमें से एक वो हैं जिन्नोंने सूध लिया हो या दिबाते धर में मुनिफिस यह था बस एक बात है कि ना स्फ इसलाम के अदर हम जब भी रिवाफ्री गी बात सुनते हैं तो हम इस दिन में आता है इसलाम के अंदर इसके मुमाने, बलकि तकरीबान हर रिलिजिन में और खास वर्पे किताब के जो दीन है, वा वो यहूदी हो या इसायत हो, उसके अदर ममानत है जो नहीं एकामात है उसमें भी और नियु टेस्टिमेंट जो नहीं एकामात हैं लाके और यह बाइबल की दो मैं रेफरेंसिस आपको दे रहता हूं एक बुक ऑफ एक्जड़स है और एक बुक ऑफ ड्यूटरणोमी जो भी स्कीप्षिल निसीएशन है जो इन दोनों के अंदर भी ममानत है बकाइदा इंटरस्ट और लावज इस्तमाल किया लिए तो हर रिलिजन में इस्टीज की ममानत है तो क्यों ममानत है इसके लिए आपक को यह देखना पड़े गाजी यह क्या है कि रीजन से बुक्कम पूरूज कि रिषाएट सबसे पहले रिलिजिस रीजन सबसे पहले रीजन है वह्मारे लिए तिंग-बिंग मुस्मिन की यह अला और उसके रसूल की नाफरमानी है उनको इस प्रिस करने का एक जरिया है फाला नहीं कि हम धना हो सोच सकते इसके अलावा हमारे इस एंधर फिक्स्त चीजों और फास्त और फांजाखे इंदर फिक्स्टब को हराम बदेखे गा है कि एक चीज़ अगर fixed हो जाए तो वो अन-islamic रहती है इसलिए क्योंकि विवा is fixed और interest जो है खास तौदे में बहुत करूज हो जाए कि विवा fixed अगर हो जाए तो वो obviously हराम हो जाता है थिर इसलाम के अंदर मेनत को बहुत जाए इंपॉर्टन्स लीगी और ऐसी जो मेनत के बगार ली जाए वो हराम है यानि बिसमिसाल के तौर पर अगर आप office भी जा रहे हैं कि अगर आप office नहीं जाते और आप ghost मलाजम हैं जिस तरह अगसर वारे विदारों में होता है सरकारी कि ghost मलाजमीन है वो उनके नाम बस दर्ज है लेकिन वो वहाँ पर काम नहीं करते उनको जो भी salary मिलेगी वो हराम है इसी तरह आपने मेनत में की आपको पैसे मिलेगे वो हराम है लोटरी वो हराम है क्योंकि मेनत के बगार आपका इनाम निकल दिया तो इसी लिए इसलाम के अंदर earned income पे जोर दिया गया यानी मेहनत के साथ और एक system के साथ एक actions के साथ आपको के बाद कोई इंकम मिलते है तो इसके लावा सुस्ती से या घर बैटे बैटे या पगार बगाम या मेनत के बएसे मिलेगे वो हराम है और विबा इस वान अफ दोस इंकम विज़े अन आइड अचा फिर से सुशल आपक्स बड़े इंपोर्टन देके लिए सब्सक्राइब के लावा सुशल भी नहीं करनी है और यहां पे एक्स्प्लाइटेशन हो रही है जरूनत नम्रों जो आपसे पैसे ने आया है यह बिसे बिल मिद्ग खर रहे हैं इसकी जरोवत का क्वैटा रहे हैं तो लहागा एक्साल्व दिन्ग खर्टन the फिर सरह कर हैं को ने और के आपको जैसे अल्ट गो पर्जा दिया हो, उन्की पर्जे असना को उन्करिष़ किया गया है ना कि एक्स्वोज़ नी किसी कुढ़ी दे तो जैसे वोगड़ी अगेंस ठीकेस आप आप स्वाल गौट अगेंगेंगें इसकी विजा से सुस्ति, लेजीनेस, काम चोड़ी, इनको फरोग मिलती है। यूकि एक इनसान जिसके बाद बहुत पैसा है, वो आजे सूथ पे पैसा लेंड कर दे। तो इसको पुरी जिद्धी कुछ करने के ज़रत दोगे। वो घर बेटे-बेटे पैसा कुमा रहा है। जिससे हो, जिससे हो, सुस्त हो जायगा, लेजी हो जायगा। खोलत एफ लेजिनिस की भी जायगा। जो लेजीनेस की तरफ कुझे यह राविप करता है तो इस अराम इस पर इस विजना उसे आइसर लेजिए बुखल आप इसके बज़र नजर दाने के जो लोग भी सुट का रवार करते हैं यह बहुत तरफ कियों सुट होते हैं अधर आप इस पर इस साम दाने के सुट बिसिकल इसंदर लालच को उजाबर करता है ख्रीड आपको बैठे बैठे पैसा मिज़रा तो आप जाहेंगे और पैसा मिज़रा और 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 फिर आप सुट कैसे चुबल में पस्ते हैं क्या हों इसे निखल दी सकते और जब आप और पैसे की लख लगते तो आप पिर और अक्या होता है तो आप फिर अप बुखल ज़ु आइसे जो शुशल भाइसे बोलता है तपिर इंडिफ्रेंस, क्यानी सख्त बिली में सुक होगा, या हम बेहिस हो जाते हैं, इसास खतन हो जाता है, लोगों का, लोगों की जाता है, और इसास अलगाता है तो सिर्फ अपना माल जाना करने का या अपनी दॉलत बढ़ाने का इसास लाय जाता है, इसास लाय जाता है लोग एक दूसरे का ख्याल लखना छोड़ देते हैं और उनको सिर्फ अपनी दॉलत का ही ख्याल रहता है फिर ब्रदर्धरोड और कॉपरेशन यह भी खतम हो जाता है जहां आपको किसी की मदद करनी थी भाई चारे यह अपना फर्स समझते हैं अपना पैसे लें और अपनी जरूगी आप पूरा करें वहां पर आपको नालच आगया है और भाईचारा साइट बहु गया है और फाइनली एक सुसाइटी बन जाएगी विच बेस्ट उन और नॉपरेशन और इस लॉम इस रिलिजिन बाद एंपरेशन यहां तक हमें आपके सामने हैं जो हम सुनते हाते हैं लोगों की जानवरों की इंवार्मेंट की सबकी फिकर पतम हो जाते हैं और एकनॉमिक अप्रस भी है और एकनॉमिक फाक्टर्स में अगर आप देखें तो सबसे पहला है अन इकुल डिस्टिबूशन ओफ वैल्ट अबिस्टिविश होता है जो गरीव जिसको आपने पैसा दीया है, चुछ पर देख इखें जा रहे धिए और डी जा रहे उप्यक्टिक नहीं दानी है वह होता है और अप्रस में घरना पूसरों के पहले आ घरए है。 क्योंकि इससे क्या अबर कंजम्शन डिफरेंसे आजेंगे, दिमार्ड अब सुप्लाइमेर दिफरेंसे आजेंगे, फिर एक जो एकुलिब्रियम है, मार्केट्स का और स्पेंडिंग का वो इसका बोजाता है, फिर इकनोमें ते इससे बडिसास्ट्रस सिटूएशन, तो गा फिर आप सारा पैसा सुथ इनजस्ट तो गमाने केरेंसे के इंजस्टति पैसा है वो जो साइकल में नहीं आता, वो इंडिस्िन्स में इससे बढ़ता, बुच्तिस में नहीं लगता, इंडिस्थिमी नहीं लगता, लगती है, लाट दिल्टिशन झार शबर्क्वेत्ति को як तो अगर आप देखें तो यहां से बाप पर रिलेशन्शिप पदा चलेगा इंट्रस्ट्रेट है क्यों का जाता है जी के इंट्रस्ट्रेट कम करेंगे अगर हम तो हमारी एकॉनमी ग्रोग करेंगे क्यों कि इंट्रस्ट्रेट अगर आप कम करेंगे तो लोग फिर पैसे नहीं रखवाएंगे वो बैंकों में पैसे रखवा के उनकों इंड्रस्ट्री ग्रोग करती है पैक्त्रियां लगती है इक्सपोर्स बढ़ते हैं थो इसी डी इंट्रस्ट्रेट अगर। करने साथ भोड भूती है और जादा करने का मतबा हमत्राक्शन भी पल अगर है अगर आपाने को गिष्द को बिल्कुल आपकरे लिए अगर अगरे ओजिए पिष्ट के एकस्टुर अगरे सिर्शने भूरती फॉलिसी पॉलिसी पर एनी कंट्री तो उन्म्वाइम्मेंट भी बढ़ती है सिफ फिर फाइनली होडिंग कि हम आदे जाके इसको लिटेन में पढ़ेंगे जखीरा में लेकिन यहां में वाद होगी पैसा जखीरा होगे ओपर वाली बाद इंवेस्मेंट नी और ही सब कुछ रूग गया तो पैसा इंट्रस्ट आपका जमा हुआ जा रहा है और इससे क्या होगा वह ऐसा जखीरा होग अगेर बाद पर इससे इंवेस्मेंट होगा जाए जाए जिरोध और इंट्रमेंट सेप्रा आपका जाती है जो अमीर है वह सौद उसो गरीब को अगर पैसा देजे और उसको इसकी फिर पर नॉपली हो जाएगी कि जो उसके मक्रूज है तो उसके मक्रूज है तो अपनी कोटने टेकने पड़ते हैं हर बारी आए में फूपाव कोई भी मूल को जिसके आपनी परसे देने हैं कि फनापली कुल्टी बन जाती है और वो अपनी शराइद भी में आ देते हैं कोवनेंट्स लगा देते हैं and you become restricted in your actions. तो ये थे जी हमारे पास reasons for the prohibition of reward. Finally, हमारे पासी की थे पासी इसी काफ इंट्रस्ट ये लेखें जी ये थे वह रिजन्स जो आपको मैंने बताये इसी रिलिजिस, सोशल एंड एकनोमिक रिजिंस दो बेसिट टाइप्स हैं हमारे पास रिवा कि वैसे ही मैं उपको बताता है किरूँ कि क्योंकि ये आस सच वान में और सुनना में कोई हमें प्लासिफाइ नहीं किया गया रिवाजी टाइप्स को नहीं कोई नाम उनके इस तरह से लिए गये हैं जो आप सामझे देख रहे हैं बट अकॉर्डिंटो डिफर्ट अनुमा और इस्लामिक एकनोमिस्ट फिनांचल एक्सपर्स उन्होंने क्लासिफाइ किया है और आपको ये क्लासिफिकेशन हर जगा डिफर्ट मिलेगी बट दिस इस अग्लासिफिकेशन विच इस कंप्लीट और विच कवर्स और आपको शायद दो ही मिले कहीं पे नसाया और पदल तो खेर चले जी ये नेक्स बढ़ते हैं टाइपस ऑफ रिबा की तर्फ अज़े मैं कादो कि ये डिफर्ट जगाप्या आपको डिफर्ट मिल सकती है सबसे बहले टाइप है रिबा अल-दुयून दुयून अरभी का वर्ड है जिसका मतलब है लिफर्ट जगाप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप जहालत से related है कि क्या है रिवाल कर्द का मतलब है ऐसा रिवा जो के loan के उपर दिया जाएगे यहाँ पर interest के साथ इसको आप भी फिलाल ना relate करेंगे वो वाला रिवा नहीं है जो interest की सुरत में जो हम पढ़ते आए हैं बलके यह वो रिवा है जिसमें अगर आपने किसी जह हजार प्या रिवा लून लिया और आप कहतें जी वापसी मुझे 12 सुर पया था नाट इस फारमा फिल्ट्र जिन जब भी वापसी होगी तो 12 सुर पया थाएगी So this is wrong, this is haram. इसलाम में इसका, एक और बार जिकर है, यह है रिबाल कर्ज जहां पर प्रिंसिपल अमौंट जादा है. रिबाल जहां पर प्रिंसिपल अमौंट जादा होती है, लेकिन यह वो रिबाल है, जो सुर्य आले अमरान के आयत 130 के अंदर इसका जिकर है, प्रिंसिपल अमौंट नहीं लेते थे, अगर टाइम पर वो वापस नहीं करता था, फिर प्रिंसिपल अमौंट को जादा है, दबल कर देते, प्रिंसिपल तो इस केस में अगर वो फिर भी ना दे से तो फिर उसका डबल, तो दबल की बात थी, अगर किसी ने इस हजार पैया लिया और वो साल का टाइम मिला उसको साल में उसने नहीं दे पाया तो फिर ये शर्ट उलगा देते थे कि अब तो मुझे दो हजार पैया दोगे और मजीर एक साल के लिए अजर वो फिर भी नहीं दे सकता था तो फिर शर्ट उती अब तो मुझे चार हजार दोगे एक साल के लिए तो इससे ज्या होता था उबटा जाता था बैटे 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 लिये वो रिबा है जो जहालत के दौर में रिवाल जहालिया इसका भी पुरान ने सुर्य आदे वराल के दर जिकर है तो यह दो रिबा रिवाल बयून के लाते हैं रिवाल कर और रिवाल जहालिया इसमें प्रिंसिपल अमाउंट इंक्रीज करके दी जाती है बावर्श जब फिर जो बाकी टाइपस ऑफ रिवाल है वो फिर पुरान क अधीस की रोशनी में बताई जाती है और सुनत और अधीस की रोशनी में और इसलिए हम इसको रिवाल सुना भी कहते हैं इसका बिसिकली नाम है रिवाल बुयू बुयू का मतलब है ट्रांजैक्शन तो बुयू is an Arabic word for transaction, transactions के ओपर क्या रिवाल होता है क्योंकि यह सुनत से defined है इसका तमाम जिकर सुनत के अंदर मिलता है तो इसलिए इसको रिवाल सुना भी कहा जाता है तो दो टाइपस है जी रिवाल सुना गी या रिवाल बुयू की रिवाल फद्ल जिसको आप कह सकते हैं और रिवाल नसिया यह तो बड़े important है सबसे बहले मैं बताता हो रिव नसिया डिले का नसिया का मतब दिले करना कि अगर आप किसी transaction को लेकर रहे हैं तो डिले करने की वज़ा से किसी से अगर आप extra है अमांग रहे हैं ताट इस ग्रिवाल नसिया और जो आम इंट्रस्ट है लोन का वह भी और हर्भी और नसिया डेफिलेशन के इंतर आता है क्योंके आप deferment of payment के उपर राजी हो रहे हैं because of an extra amount which the borrower is paying you or which is called interest. So, interest क्यों है वो साल के लिए आपका मूँ पान कर ले. Simple as that. और दिने के लिए एक चार्ज है. आपने किसी को कहा कि मैं आप से आप मुझे 10 किल्वाटा दे दें. तो इसके मतले अगर 50 उर्वेट गाटा तो पांच उर्वेट बनता है. लेकिन मैं पैसे आपको भी नहीं दे रहा है. मैं आपको पैसे दूँगा 10 दिन बाद और मैं आपको दूँगा 600 उर्वेट. इस केस में ये जो 100 उर्वेट है, इस इस रिबा अननसिया. यहां से उल्मा जो मिजॉरिटी निकालते हैं कि इसमें फूचर या ओप्शन्स के जो ट्रांचेशन होती है, वो रिबा अननसिया के जिम्रे लाता है, वो ट्रांचेशन, हो जाती है इसके जासे एकस्टाम होता है, फार मस्में तो गरर भी आजाता है, वो बाहते हैं, तो यह है रिबा नसिया की खारी, कि टेफरमेंट की वजासे, डिले करने की वजासे, गर कुई ज्यादा रकम बन जाए, वो रिबा नसिया है. फिर है रिबा फद्ल. पदल का मतलब है Сергal सरपलस फदल का मतलब है सरपलस एक्स्ट्रा ठीक है तो यह है ट्रांजक्शन जब तो मॉड्रीटी इसके दिर में अनु होती है तो उसकेस में अगर कुछ एक्स्ट्रा दिया दिया जाए तो यहां पद्ल और अधीश के मताबिक छे चीजे ऐसी हैं जिनके उपर रिबाल फद जगाजे कर दिया गया है और उस अधीश के मताबिक उसका मखूंगे कि गोल्ड विद गोल्ड, सिल्वर विद सिल्वर, वीट विद वीट, बारले विद बारले, डेट्स विद देट्स और सॉल्ट चाहिए, प्रोवाइड़ के ये सेम क्वालिटी भी है, ठीक है, यहां पर बाद कर दो, कि छीजे सेम क्वालिटी की भी है, आप ये नहीं कह सकते, कि जी, दो, या दो तोले सोना, आप ये मेरा लें, और अगला कह सेम ये ही, आप मेरे से तीन लें, ठीक है, तो ये बिलकुल भी अलाओड नहीं है, जितनी क्वालिटी ऑफ सेम क्वालिटी आप ने देनी है, सेम एक्सचेंज करनी है, क्मॉड़िटी की, इसी तरह पैसे मे कि आपको जिस तरह एक ने नोटों का में बड़ा शोगता, पाकिस्तानियों को अलाओड नहीं होते हैं जी, है शादियों के अंदर और और इफिर्ट को आपकों पैसे में चाहिए होते नहीं होते हैं, तो ये मुझे पता है, जो मेरा पाई स्टेटमेंट में काम करता है, अच्वारे का कर झातीक है, आए दिन कोई नहीं फरमाईशार आती रहती attracting वो समझते हैं कि यही काम करें से उदिक में, अब शाय जो सबैखनेग के अप, बर जो जो हजार पे की अगर आप इन नहीं पड़ी कहते हैं की वो लें घर तो वो आपको कभी भी हजार पे तो वो हजार पेंसे भी बेसे जादा की मिंती ही उसी तरह मैंना एकसर देखा है। पाद में यह पर्फिक्ष नेके पिर्ते हैं और यह बिखेंगे अडिन दुका अंदर उसे खरीद लेते हैं तो किस तरह खरीदे हैं आप उनसे नौर भीके सिक्षे लेते हैं उनको दस्र बैय देगे तो इसमें भी बैस है कि जिए एक्स्ट्रा काम कर रहे हैं तो उनको करना चाहिए तो बहुत है लेकिन आपके नौटों की वालिटी का फर्क है नोट नहीं है अब तो आप उसकी वेल्यू इंट्रिंजिक वेल्यू देखें कि वो इंट्रिंजिक वेल्यू सेव है तो यहां पे आप पर सवाल पहन सकता है कि असा बिनकुल भी नहीं तो यह तो रिवा है और यह तमाम के तमाम दो रिवा है यहां भान आरशिक के लख्रमें देखेंगर इसको इंशाला ताल आप देखने पर नेक्स क्लास में वेंस्टे को इसको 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 प्लिसकस करेंगे सीनियर बैच मी और जूनियर बैच मी अपना ख्याल रखियेगा